हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे BANK CLERK की एक्सपेक्टेड सैलरी के बारे में, जो कि 12th BIPERTITE SETTLEMENT जैसा कि आपको पता है साइन हो चुका है। सिक्स मंथ्स के अंदर जो है ये आपका लागू हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम IBPS clerk, RRB clerk और SBI clerk तीनों ही की जो है सैलरी इसमें डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि तीनों का बेसिक पे लगभग सेम है। इसमें 19,900 का भी जो करंट बेसिक है वो चल रहा है BANK CLERK का। तो इससे पहले मैं वीडियो बना चुका हूँ IBPS और RRB PO की। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है उसकी एक्सपेक्टेड सैलरी की, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया, आप वहाँ से जाकर के देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको सारी लेटेस्ट न्यूज़ जो है यहाँ पे आपको मिलती रहेगी और एग्जाम के बारे में भी आपको गाइड किया जाता है कि आपको कैसे जो है तैयारी करनी है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर पूरा लास्ट तक देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि नया, नया बेसिक आपका क्या हो सकता है और आपका जो है, अ, ग्रॉस सैलरी कितनी रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, अभी जो प्रेजेंट ग्रॉस सैलरी चल रही है एक क्लरिकल की, जो स्टार्टिंग में न्यू ज्वाइनी रहता है, उसकी 38,000 जो है उसकी ग्रॉस सैलरी रहती है। उसके बाद कुछ डिडक्शंस होते हैं, इन हैंड सैलरी जो है थर्टी फोर, थर्टी फाइव के अराउंड जो है मिल जाती है। तो इसमें जो है 12th BIPERTITE SETTLEMENT हुआ है, उसमें जैसा आपको पता होगा यूनियन ने जो है 17% का पे स्लिप पर जो है इंक्रीमेंट दिया है, जिसमें बेसिक पे में जो है डीए मर्ज होना है। तो वो सब मिलाने के बाद 3% लोड फैक्टर करते हैं। अ, उसके बाद मैंने सारे कैलकुलेशन इस वीडियो में की है। तो यहाँ पर मैं पहले आपको बता देता हूँ, जो हमारा BIPERTITE SETTLEMENT जो है 12th BPS जो हमारा ड्यू चल रहा है वो फर्स्ट ऑफ नवंबर 2022 से चल रहा है। तो हमारा जो डीए देखा जाएगा, जो मर्ज होएगा इसमें, वो thirty first October two thousand twenty two, twenty two का वाला जो है मर्ज होना है। तो यहाँ पर मैंने उस पर डीए लिया है, उस टाइम पर जो डीए चल रहा था thirty point three nine percent था, जो कि six thousand forty six rupees होता है। और जो हमारा पहले का जो बेसिक चल रहा है वो नाइनटीन हंड्रेड नाइन हंड्रेड चल रहा है। तो ये जो है डी एस में मर्ज होना है, उस फिर ये मर्ज होने के बाद जो आता है उसके जो है 3% का लोड फैक्टर यहाँ पर लगना है। तो फ्रेंड्स, फिर आपका जो है नया बेसिक बनने वाला है। तो ये कैलकुलेशन मैंने आपके लिए कर दी है। यहाँ पर जो है new basic, old basic plus DA और प्लस यहाँ पर 3% लोड फैक्टर। तो फ्रेंड्स, जो अभी का जो बेसिक पे चल रहा है वो nineteen thousand nine hundred rupees है, प्लस इसमें D A six hundred forty six कर लिया। इनको ऐड करने के बाद हमने ऐड किया इसमें 3% लोड फैक्टर, जो कि एग्रीमेंट में साइन हुआ है। तो 3% लोड फैक्टर ऐड करने के बाद जो हमारा न्यू बेसिक क्लरिकल का न्यू निकल करके आएगा वो आएगा twenty six thousand seven hundred twenty rupees. तो फ्रेंड्स, ये बेसिक वो बेसिक होगा जो एक न्यू ज्वाइनिंग क्लरिकल रहेगा, चाहे वो SBI clerk में हो, IBPS clerk में हो या फिर R B, RRB clerk में हो। तो ये आपका जो है नया नया बेसिक होने वाला है। तो एक अच्छा खासा यहाँ पर बेसिक इंक्रीमेंट आपको देखने को मिल रहा होगा। इसके ऊपर अभी डीए भी लगेगा, एचआरए भी लगेगा और स्पेशल अलाउंस भी जो है बढ़ करके आएगा। वो 70% ओवरऑल हमारा बढ़ना है।
तो फ्रेंड नया बेसिक मैंने आपको बता दिया है। इसके बाद अगर मैं आपको टोटल ग्रॉस सैलरी बताऊं, ये आपका न्यू बेसिक हो गया, इस पर डीए जो अगर आज की डेट में इसको लागू करते हैं, ये आज की डेट क्या है, नवंबर दिसंबर जनवरी जो हमारा डीए अभी चल रहा है इन थ्री मंथ्स के लिए, वो 15.54% जो है न्यू एग्रीमेंट के हिसाब से निकलता है। ये जब भी लागू होगा उस टाइम का डीए देखा जाएगा। अगर मान लीजिए फरवरी के बाद होता है तो फरवरी में कुछ डीए बढ़ेगा, वो इसमें जो है इंक्रीमेंट हो जाएगा। ये मैं अभी आपको बता रहा हूँ, अगर नवंबर दिसंबर जनवरी में लग के आता है तो 15.54% जो है आपका डीए भी देखा जाएगा। उसके बाद H R A special allowance वगैरह सब कुछ अगर हम जोड़ दिया जाएगा, फिर डीए ऑन स्पेशल अलाउंस भी होता है, तो टोटल ग्रॉस सैलरी जो एक क्लरिकल की आएगी न्यू ज्वाइनी की, वो forty four thousand five hundred rupees आएगी। तो ये ग्रॉस सैलरी है, इसके ऊपर से कुछ अलाउंसेस भी होते हैं और जो बैंक जो कंट्रीब्यूट करते हैं एनपीएस के रिगार्डिंग वो इससे जो है अलग रहता है। तो फ्रेंड्स ये एक अच्छा खासा अमाउंट है। एक अगर आपको इनिशियल जो एक क्लरिक एज अ क्लरिकल आपको इतना अमाउंट मिल रहा है तो ये एक अच्छा खासा अमाउंट आपको दिख रहा होगा forty four thousand five hundred. Cut कुटा के आपको इन हैंड जो है फोर्टी थाउजेंड के आसपास आराम से मिल जाएगा, जो कि एक अच्छा अमाउंट आपका माना जाएगा क्लरिकल की जॉब के लिए। तो फ्रेंड्स आप अच्छे से अपनी तैयारी कीजिए और मैंने वीडियो भी बना रखी है कि आपको अगर आप नए हो बैंकिंग की फील्ड की तैयारी कर रहे हो तो आपको कैसे जो है तैयारी करनी चाहिए, और जिनका सिलेक्शन नहीं हो रहा है, एक दो मार्क्स से रुक जा रहे हैं, उनके लिए भी मैं एक वीडियो लेकर के आऊँगा जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आपको जो है अपनी तैयारी को आगे ले जाना चाहिए। तो फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैंने आपको बता दिया है, इससे पहले मैं पीओ की वीडियो लेके आया था, अगर आप नहीं देखे कि एक्सपेक्टेड सैलरी कितनी हो सकती है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया, आप वहाँ से जा करके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी प्रेजेंट जो ग्रॉस चल रहा है आज की डेट में थर्टी एट थाउजेंड जो है एक इनिशियल सैलरी है, gross salary I B P R R B clerk की, और I B P S clerk कोई भी क्लरिकल हो बैंक का, उसकी थर्टी एट थाउजेंड आपको इन हैंड मिल जाती है। इन हैंड क्या रहा वो ग्रॉस सैलरी आपकी है। और जो न्यू हमारी ग्रॉस सैलरी रहने वाली है वो forty four thousand five hundred रहने वाली है। जो इंक्रीमेंट ग्रॉस में देखने को मिलेगा सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास जो है ग्रॉस इंक्रीमेंट देखने को मिल जाएगा, तो कि एक अच्छा खासा आपका इंक्रीमेंट इस बार लगने वाला है। तो फ्रेंड्स इसके बाद कुछ अलाउंसेस भी है वो आगे हम डिस्कस करेंगे। जब सिक्स मंथ्स का यूनियन ने टाइम दिया, सिक्स मंथ्स में जो है ये हमारा पूरा सेटलमेंट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। आगे वाली वीडियो में मैं आपको लेके आऊँगा कि कैसे आपको जो आगे की तैयारी अपनी शुरू करनी है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो में इतना ही। Thank you friend, have a nice day.